आज का हमारा जो टॉपिक हम स्टार्ड करने वाले है एक्जाम्पल नंबर 13 इंप्रोपर इंटेग्रल अनालसिस बीसी थर्ड सेम्टी जदी आप न्यूवन है तो हम आपको बता देना चाहता हूं कि आप सबसे पहले प्लेलिस्ट में जाए और बहाँ पर इंप्रोपर स्माइल आ जाने चाहिए वीकवन की प्यारी सी स्माइल के सा आ स्टारड करते जहां पर बैट रान की आपके लिए राच्पाया थीए यह हो सकते हैं तो आप अप फोन यूज़ कर सकते हैं और प्माइल हमने चाहिए तो आज़े लिए टॉपिक एग्जम्पल है that is again काफी important example ही मैं आपके लिए लेकर आओ So we need to test the convergence of integral 0 से infinity 1 over 1 plus x minus e की power minus x into 1 over x into dx तो जांगर आपके पास starting हमारे पास क्या होने कि 0 से लेकर infinity तो 0 के ऊपर सबसे बले हमने check करना क्या हमारा 0 single point है जा नहीं तो start करते हैं इसको जबाने पास क्या है कि सबसे बले हम fx को ले लेते हैं So we have f of x is equal to 1 over 1 plus x minus of e की power minus x into 1 over x तो हमने 0 के ऊपर check करना होता कि हम इसको 0 पुट करके जदि जह infinity बनता तो 0 हमारा point होते है infinite discontinue कर जदि final value आदे तो 0 हम सेफ होते है तो तब हम उसको break कर साथी तेकिन जहां पर एक चीज का जो हमने द्यार रखना है वो क्या कि आप direct 0 नहीं पुट करना है यहां पर तो यहां पर कुछ simplification before putting directly 0 in this we need to make some simplification that is we need to use the expansion of e x so now our next approach is what that is 1 over 1 plus x और जहां से मारे पास आएगा minus power n numerator में तो इसको में लिख सकते है e की power x denominator में into 1 over x so here we need to take the elsim and after taking elsim we get new f of x in the form of e x minus 1 plus x divided by हमारे पास e x into 1 plus x और j आपके पास x उसको भी हमने जहां पर लिख दिया तो अब हमारे पास जहां पर आ चुका है कि जदी हम जहां पर again आप put करोगे 0 पुट कर लिए तो तब ही आपकी problem आने बाली है जहां पर आपके पास e के पास 0 1 बढ़ जाएगा जहें 1-1 0 और 0 और आपके पास 0 फॉर्म बढ़ जाकती है और तो वो हमारे पर से इंडिटर्मिनेट फॉर्म होते कि हमने ऐसी फॉर्म से बचना है तो अब हम क्या गरेंगे जहां पर e x की जो expansion होती बेटा उसको यूज़ करना अभी e x की expansion आपको जाद रखनी होगी और जदी आपको जहां पर e x होगी sin x होगी cos x होगी log of 1 plus x log 1 minus x की expansion को जाद रखनी में प्रॉल्म आरही है तो आप नीचे comment box में मेरे को बताते ना उनके एक short trick में आपको बदा दो जहां कि आपको जाद रखनी बिरत नहीं जादि आप भूल जाते हो तब भी आप उस एक method से सभी सारी की extension sign, cos, log और e x को आप create कर से तो within 10 minutes आप उन सभी को handle कर सते हैं तो जहां पर आप उसको comment box में जुब mention कर दिए तब मैं उसके उपर video आप के लिए लेकर आउंगा तो अभी हमने जहां पर e x की expansion की वो होती है हमारे पास बेटा आप जा रखना 1 plus x plus x square over 2 factorial और plus x3 over 3 factorial action में यह होता है कि जहां पर x3 power 0 over 0 factorial x3 power 1 over 1 factorial plus x square over 2 factorial ऐसे हमारे पास continue चलता रहता है तो जहें ऐसे चलेगी और जहें का infinity तक जा रहे हैं तो इसको आप ऐसे लिख सके bracket में minus हमारे पास क्या है 1 plus x है और आपने इसको numerator में ही पूट करना है अब जहां पर ध्यान देगे जैसे आप इस bracket को उपन करेंगे तो जहां पर plus का 1 जहां पर minus का 1 जहां पर plus की x जहां पर minus की x तो जहें जो पूरा factor जहें इससे cancel हो जागा और remaining जो आपके पास बचेगा वो बचेगा वो बचेगा x square over 2 factorial x 3 over 3 factorial up to sun तो उसमें से आप एक x को आपन निकाल लेजेगा तो जैसे में x को आपन निकाल तुमारे पास बचेगा x over 2 factorial plus x square over 3 factorial up to sun numerator में और नीचे मारे पास x into 1 plus x into x है तो जी जो x हमें problem create करता था वो अब इससे cancel हो जाएगा और जो आपके पास बचा वो अभी मारे पास fx है so now putting x is equal to 0 तो जब मैं यहाँ पर limiter लगा दोंगा कि ऐसे में limiter लगा देनी है extending to 0 में पूट करने वाले हैं इसके उपर extending to 0 तो जब आप 0 पूट करेंगे तो आप देखें क्या बनेगा आपके पास कि आपका numerator 0 नहीं बन रहा है नुमिनेटर में sorry denominator आपका 0 नहीं बन रहा है उसको हमने save कर लिया है तो मारे पास जहाँ पर 0 आजाएगा तो आपका नुमिनेटर तो 0 बन रहा है तो जब आप डिरेक्ट बिटा कर देंगे तो आपका मिस्टेक हो जाएगी तो आपको लगेगा कि जहीं भी मारे पास कर नुमिनेटर चेक करने तो जहाँ पर आपके पास जब सब्सक्राइब तो आपने जहां पर सिंप्लिफ्क्वेशन करने है पहले तो आपने इस बात का द्यान रखना है तो अभी मारे पास जिरो के प्रम सेफ है तो हम लिख सब्सक्राइब तो देवो फूर जीरो नाम हमने कर लेना है आय आप लेट कर लेना तो तो लेफोर आई इसी पाउड जिरो से लेकर इंफिनीटिव अभी मैं इसको नाम एपट आपइस कर लेकर हूं बिकौल जाला लिखेंगे तो नेथ जाला बजाएकि तो एकस इंटू-देथ को रेख כर सकते हैं जो से पर आपका function already defined होगा, 0Q पर भी मारे पास finite होगा, so this is a proper integral and proper integral mean it is a convergent one, अब इसकी convergence से direct depend करेंगी आपके पास इस i2 के उपर, यदि जे diverse करता है और जे converse, converse mean finite answer, diverse mean infinity, infinity plus finite again infinity को आपका जे infinity हैगा, mean diverse करेंगा, यदि जे converse करेंगा, जे भी converse तो दोनों को add करेंगे, तो भी finite answer आपके तो जे converse करेंगा, अभी सारे की सारे जो game है हमारी यहां पर, वो i2 की है, तो अब हमने i2 को चेक करना है, हमने infinity की उपर काम करना है, infinity की उपर शेक करना है, तो अभी हम इसको start करते हैं, तो इसको आप start महां कर लें, आया, तो start महां कर लिया, so now we need to check and discuss the continuity, discuss the convergence, we now need to check the convergence at infinity of i2, अभी i2 में हमारे पास क्या है, effect, सबसे बदे हमें इसको लिखने का method बताता हूं कि, ix को उने discuss करना है, ठीक है, तो आप इसको ना लिखे, तो इसको ना लिखे, तो सिर्फ i2 लिख दे, अभी ना हमारे पास है क्या, हमारे पास है f of x, which is equal to what, क्यों सी form जासनल करे, जे वाली form करे, जे वाली करे, तो मेरे एक आटिंग, जे form बाली जो best होगी, तो इस form q पर हम काम करते हैं, तो जे वाला हमारा जो suitable one है, और आप इस q पर भी काम करते हैं, तो यस, it is suitable one, तो अभी हमारे पास f of x, एक्स, माइनस one प्लस x, ओगल एक्स, तो जाम पर हमें x को पहले लिख रहा हूँ, x into one plus x, तो अभी चेक करते हैं, कि हमारे पास जो f of x हो और जदी हम इस बें infinity पूट करते हैं, तो आंसर कैसा आएगा, थोड़ा समय नहीं जाते हैं, one plus infinity, again infinity, तो हमारा न्यूनिटन infinity है, और नीचे देखिए, एकी पाप infinity, infinity आ जोगा, जेवी infinity, जेवी infinity, तो हमारे पस infinity वाई infinity फ़र्म बन रही है, तो इसको हमने reduce करने की कोशिश करनी है, तो सबसे पहले इसको reduce कैसे करें, कि जी जो फ्यादा फेक्टर है, one plus, तले इसकी उपर आते हैं, आपके बसको भी bracket में होगा, बन हो जाएगा, और सबसे जो एक्सिस के रहा है, आपका doubt होगा कि भाई, एक्सिस के रहा है, तो भी तो infinity मनता है, यह एक्सिप तब भी numerator, sorry, denominator में infinity है, लेकिन जे जो दो फैक्टर होगे, इनको हम क्या करेंगे, फ्रैक्शन सेप्रेट कर देंगे, देखते हैं, आगे- पस आना है, लेकिन करना मुश्किल है, जादी रोज करेंगे, डेली करेंगे, तो इसकी प्रैक्टिस जे, automatically आजेगे, कहने की जो तो नहीं पड़ेगी, आप अपनी smile के साथ, किसी को भी हरा सकते हो, अपने सामने, खड़े-खड़े, बिना कुश कहें, तो बस इसको मंटे रखे, तो जहाँ पर हम क्या दरने माने अभी, इसमें से x को कमन निका लेंगे, तो we can write, ex minus 1 plus x over, जैसे आपने x को कमन निकाना, तो यह हमारे पास x इसकी है, और जहाँ पर 1 over x plus 1 आ जाएगा, अभी इसके बास नेक्स टेप आपर क्या होगा, अभी जहाँ पर अधे, जह तो fx क्यों पर बात कर रहे हैं, यह जो ex है, जिदि हम fraction separate कर वेते हैं, तो मारे पास क्या होगा, ज्यान से देखना भी, मारे पास जो fx है, माला हम जबी fraction separate करते हैं, इस ex को आप just numerator में लेकर जाएगा, आप इन दोनों को भी जहाँ पर रखते हैं, ex को just हम, जो मारे पास numerator fraction separate करते हैं, ex तो मारे पास क्या बनेगा, मैंने ex को ex से डिवाइड गया, तो मेरे पास 1 बन जाएगा, और minus मेरे पास 1 प्लस x को मैंने डिवाइड करना ex के साथ, तो मैंने just ex को उपर खाया, जो बाकी term थी उसको हमने कुछ नहीं करना, 1 over x plus 1 into x कर, अभी देखते हैं, क्या आपके पास 0, 0 plus 1 जे safe है, जहां पर आपे infinity पूट करते हैं, जहां पर हम क्या करेंगे, इस तो एक नट यहां पर कुस टेक्निकल प्रॉब्म आ चुकी मेरे सेट में है, तो जहां पर सहासात में आपको इंटेग मिलेगा, कुछ यह लाइट की प्रॉलम्स आछें पता नही तो खराब होगी एक मारेख बात करेंगे, इसके उपर बात करेंगे, हमारे पास 1 over infinity 0 plus 1 जह सेफ है, जहामा पर infinity over infinity फर्म बनेगी, तो उसको हम l hospital रोल लेगे, तो भी वो सेफ हो जाएगा, विकॉस एल पर रोल गाते ही, जैसे हम एल हॉस्पिटर गूल गाएंगे तो 1 प्लस एक्स का जो डेरिवेट होगा, वो बन बन जाएगा, मिन इसका 0 जे 1 और नीचे एक्स का एक्स आएगा, तो जे 1 ओबर एक्स तो उसमें इफिनिटी पुटिक करेंगे, तो 1 ओब है, मिन आपके पास नीचे इनिफिनिटी बन रही है, जो एक्स क्या रहा है, तो जिदि हम इसको किसी तरह से खतम कर पाएं, बैसे तो आप सुचेंगे कि 1 ओबर इनिफिनिटी जरो बन जाएगा, लेकिन होगा क्या, जिदि अब इसको देखते हैं, आप इसको जिदी फ्र हम बन जाएगी, तब हम L ऊस्पिल रही है, तो प्रॉलम आएगी, तो सिंपली मैं बताना क्या जाता है, जिदि हम इसको इसको इनिट करते हैं, इसको इसको इनिफिनिटी जाहां पर आएगा इस इनिफिनिटी को बटाने के लिए हम क्या बरेंगे, तो टेक फाइए उफ इस इस जी फैक्टर मारा वन ओबर एक्स के रहे हैं तो इसको हमने 5x कंसीडर करना है जैसे आप इसको ड्बाइड करेंगे बिटा ऐसे 1 ओबर एक्स के साथ तो जी जो आपका नीचे आने माला है विकॉस अब हमारी जो मीइन फैक्षन जी वाली जो जे नीचे आजएका जो सबसे नीचे को उबर चलागे तो होगा कि आपके पास जहांपर आपके पास वजएगा 1-1 1-1 प्लस-x ूबर e-x ग्शा चाहिए जो नीचे पर एक्स कर द वो तो अब लास्ट ट्वाग अवम जभी infinity जरतो अमनाग निकल अगा जहां से हट चुका है 1 & 0.1 2.0 एपिंटोस उन निंपेटी इंफेंटी फ्री हम कर चुकर है जैसे हम कहते हैं वाइर्स प्री हो चुका है एंटिवारस करने की बाद तो ऐसे 5X जहां पर एंटिवारस को काम करता है तो अब जो भी नियोनेटर में देखेंगे तो जहां पर प्रडम है infinity ओपर infinity आंसर क्या होगा इसका डरीबिट और नीचे एकस और वान ओब ऑर एकस में जब आप पूट करेंगे इनफिनिटी तो उपर वन नीचे इनफिनिटी गंपर इनफिनिटी टोटर जीरो होगा तो अब हम डिरेक्ट लिखने बाले तुमारा आंसर क्या होगा जहां पर 1-0 over 1 हो जाएगा that means total answer 1 तो आप लिए ना y applying by l hospital जो हमारा rule है इसके according तो अब आपके पास answer कि था आ चुका है limit extending to infinity fx over 5x का answer 1 आ चुका है तो भी जाद कीजिया उन test को जो हमारे कास थे practical comparison practical test उसमें ज़िए answer 1 आ जाए और साथ में में क्या आता 5x को चैक करना जैसा nature उसका होगा वैसा nature 5x का होगा अभी एक बात और नोड कीजिए बंजामर चुक करता हूँ आपको कुछ अवास सुनाए दे रहे हैं जहां पर एक कुछ है ने कासा कोई जीव है कोई word है जो साथ में इंटरेंट करने के लिए आपके लिए वो आजाता है जहां पर और उसकी जो जहां साँंड रसका उसकी पिछ काफी मेरिकरण काफी है तो उसकी जो वाज आपको कानों में जाएगी तो प्लीस उसको इगिनोल कर दीजिए तो सिर्फ और स्वा मेरी एक जो मिठास मेरी अवाज उसको सुने की बोशिच किजिए जहां पर तारिफ कुद की करनी चाहिए विकार दूसरे करेते हैं नहीं भी करते तो आप खुद की तारिफ जरू कर जिए जेह पर हमारा एकरा सिर्फ एक्टीक recibir अब रृभेस के ज़िए आप जता हो चुका और इसका रिजल आप ने से लेकार जाओ पर यह शुका होगā tre पी इंटो डी एक्स बेर आपका a greater than 0 is convergent होता है जब आपके पास जो power p greater than 1 and is divergent होता है आपके पास जब आपका p less than or equal to 1 होता है अभी आपका 5x कर रहा है जे answer आपका 1 है तो आप लिख सरते हैं तो therefore by comparison practical test आपका जो फाइ ओफ एक्स बर्गिन जिसको उने नाम i2 दिया था once लेकर infinity f of x into da is convergent वो भी आपका convergent होगा तो hence आपका i1 हम आप आपने अपने अप्रूप कर दिया और दोनों को combine करेंगे आपका जो total given question था i को converge हो जाएगा so hence तो आप लिख सती जहांपर y star जो आपका i है is convergent तो वो आपका convergent हो जाएगा तो जाम पर आपके पास ऐसी example है जो मैं आपके लिए लेकर आरा हो तो आप इसको ध्यान से देख सकते हो और इस वीडियो को एक वार दिखेंगे तो जूब डाउट आएगा आपका जदि आप अशेग हो math में समझ के होगे कि कितनी अशेग हो तो प्लीस इसको एक वार नहीं दो जा तीन वार देखना जी मैं अपने फाइदे के लिए नहीं कह रहा हूँ जी मैं आपके लिए कह रहा हूँ exam class में बैटन के तो सिरफ एक वार दीचर समझाएगा और मेरे कोडिंग 10 में से सिरफ 5 exam class में करवाते हैं मैं भी दीचर हो तो मेरे पास भी इतना टाइम होता syllabus नहीं खतम होता तो जहां पर मैं आपके पास च्वाइस दे रहा हूँ आपके हाद में पूरे का पूरा जे जो कॉस्टन आपके मोगाइल फून में लिए आप बीड़ा के पास भी आप सुन रहे हैं तो आपके पास जितना टाइम लगता उतनी बार ट्वीट पर सुनों ओके ओके ड़न तो भी आप इसको एक पर पॉस करके लिख लीजेगा पहले भी हमने पॉस करवाना था बहाँ पर मैं भूल गया तो आप बहाँ पर सैटेंग करवाने के लिए पूरे के पूरे चैप्टर के बारे में तो जहांपर जिदी टूटल थर्टीं वीडियो से आप काफी कुछ गें कर पाएंगे इस अनैल्सिस को लेकर जहांपर बहुत डाउट होते थे आज़र टाइम जो मैं स्टूटेंट था तो मिरे को समझ नहीं आता था जिए उपर से प्लाइ कर जाता था कि 5X जारे 5X की से एक्शन को मैंने आपको बहुत ही वरीकी से समझाने की कोशिश की तो उनको रुपीड कर जू सुनेगा एक्जाम से जाने से पहले और जिब आपको जिए शी लगी तो प्लीज चार लोगों को मिनिमम नहीं आपको कम से कम 10 लोगों को इसको शेर करना होगा तबी मेरा जहा आउन और जदि मैं कुछ सिखाब बाहूं तो वो मेरी लिए ग्रेस और मेरी लिए ब्लैसिंग होगी लेकिन इसका नहीं सकता अशा लेकिन फिर भी ट्राइब करता हूं जितना सीखता हूं उतना आपसे शेर करता हूं तो दन्य बाद इस वीडियो को देखने के लिए होब आप एड़िटाइस करते हूं मेरी लिए आप ही मेरी अड़िटाइजर हो ज़िए आपको उच्छा लगेगा तो अपने आप चलेगा ज़िए आपको उच्छा नहीं लगे तो प्लीज मेरेको कमेंटरियार के बता दीजेगा तो थैंक यू फूर वाचिन इस वीडियो God bless you all